तो hello students, welcome to GENIUSCLASSES। आज हम करने वाले हैं फिजिकल एजुकेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स, इसका नाम है बैडमिंटन। तो मेरे प्यारे बच्चों, आ, पहले के दो टॉपिक हम कवर कर, कर चुके हैं, दो स्पोर्ट्स हम कवर कर चुके हैं, फुटबॉल एंड क्रिकेट। और एक और स्पोर्ट्स मैं आज कराने वाला हूँ जिसका नाम है बैडमिंटन। तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा बच्चों, इस पीडीएफ की, इस पीडीएफ की अगर आपको डाउनलोडेड पीडीएफ चाहिए, मतलब ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारा official application GENIUS CLASSES anirudh आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वहाँ से डाउनलोड आप ये पीडीएफ कर सकते हो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ओके, तो स्टार्ट करने से पहले मेरे प्यारे बच्चों, पीवी सिंधु का नाम आपने सुना होगा। ठीक है भाई, हमारे लिए ओलंपिक मेडलिस्ट है ये, ठीक है, और इंडिया की बैडमिंटन ये स्टार है। ठीक है, और सानिया नेहवाल का नाम भी आपने सुना ही होगा, इनके ऊपर तो पूरी एक मूवी बनी है। ठीक है, तो ये भी हमारे इंडियन की, इंडियन बहुत ही अच्छे शटल, शटलर है, बहुत ही अच्छी बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। और ये वुमेंस की बात है, अब ये आते हैं मेंस में, तो श्रीकांत हमारा बहुत ही अच्छा बैडमिंटन चैम्पियन है। सो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को ये बताना ज़रूरी था, तो इसलिए मैंने बताया। तो अब आगे बढ़ते हैं और नॉलेज ऑफ द गेम है ना भाई। तो बैडमिंटन बेसिकली है क्या? Badminton is one of the most popular games played with the use of racket which hold most resemblance to tennis. ठीक है, टेनिस से बिल्कुल रिजेम्बलेंस ये रखता है, ठीक है ना भाई। और ये जो गेम है ये दो प्लेयर के साथ खेला जाता है। ठीक है, दो प्लेयर के साथ सिंगल गेम या फिर चार प्लेयर के साथ डबल गेम। ठीक है, ये बहुत ही मज़ेदार गेम है, आप लोगों ने खेला होगा। ठीक है, और यहाँ पे बीच में नेट लगाया रहता है और हम शटलर जो कॉक होती है हमारे शटलर, उससे हम मारते हैं। तो वो क्या होता है <coughs> जब मैं उस पर ओपोनेंट पे शटल मारता हूँ, ठीक है, बीच में नेट होता है तो एक रैली चलती है। ठीक है, तो हम पहले उस उधर से मार मारते हैं, फिर उधर से कोई अपोजिट जो प्लेयर होता है वो वहाँ से खेलता है। तो ये बहुत ही मज़ेदार गेम होता है, तो इसके बारे में अभी हम पूरा समझेंगे। ठीक है भाई, और कैसा कैसा होता है, कैसे कैसे गेम होता है, ये सब चीज़ समझेंगे हम। ठीक है, तो हिस्ट्री देख लेते हैं, हिस्ट्री क्या है इसकी। ठीक है भाई, तो हिस्ट्री क्या है, पहले तो Asian civilization in Europe and Asia, तो एशिया एंड यूरोप में खेला जाता था। ठीक है, और, और 2000 साल पुराना ये गेम है। ठीक है भाई, जैसे शटल कॉक होती थी, रैकेट होते थे, ऐसी एशियन ग्रीस में भी ये खेला जाता था। ठीक है, तो एक modern day title of badminton first came to use in 1873, तो 1873 पे ये पहली बार आया। ठीक है, And the game of battledore और shuttlecock was frequently played at badminton house, ठीक है भाई। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो हिस्ट्री है बहुत ही पुरानी है, ठीक है। तो बहुत ही पुराना ये सिविलाइजेशन गेम है, पहले खेला जाता था और बाद में आया, ठीक है भाई। तो सबसे पहले हम आते हैं हमारे कोर्ट टेनिस पे, ठीक है। कोर्ट का जो डायमेंशन है वो हम देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ से ये जो पूरा यहाँ से यहाँ तक है, ये देखिए 44 फीट है, देख रहे हैं आप, ये देखिए पूरा का पूरा ये कितना है 44 फीट, ठीक है। और आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये कितना फीट होता है, 20 फीट। तो ये देखिए आप, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि ये 20 फीट का होता है और ये 44 फीट का होता है। तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। जो, जो यहाँ से ये देखो, ये वाला जो बैक वाला, ये जो अंदर वाला पार्ट है, ठीक है, ये कितने का है, ये वाला सिर्फ यहाँ से यहाँ तक, ये जो पार्ट है बच्चों ये है six comma five feet, five feet का, ठीक है। और ये वाला पार्ट जहाँ से हम सर्व करते हैं वो मैं आपको पूरा बताऊंगा, वो कितने पार्ट का है, देखो 13 फीट का है। और जो लास्ट वाला है वो कितना है, टू कॉमा फाइव फीट का, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं। और जहाँ से मैं सर्व करा रहा हूँ ये वाला जो कोर्ट है, तो इस कोर्ट का ये कितना है, ये साइज़ है एट कॉमा फाइव फीट, ठीक है। तो यहाँ से आप ये कोर्ट की डायमेंशन देख सकते हैं। आगे हम बढ़ेंगे और आगे हम बढ़ेंगे नेट की डायमेंशन। तो जो नेट की डायमेंशन होती है मेरे प्यारे बच्चों वो कितनी होती है, यहाँ से अगर मैं देखता हूँ तो ये होती है ऑलमोस्ट 5 फीट की, ठीक है। पूरा बहुत बड़ा होता है, स्मैश नहीं मार सकते, इसलिए आपने देखा होगा जो टेनिस के खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना, बैडमिंटन के जो खिलाड़ी होते हैं वो काफ़ी हाइट में होते हैं, ठीक है भाई, हाइट काफ़ी होती है उनकी। तो ठीक यहाँ से आप देख सकते हैं, तो ये पूरा ऑलमोस्ट कितना होता है, 1.55 मीटर, ठीक है, 1.55 मीटर, और मैं बोल सकता हूँ 5 फीट 1 इंच, ठीक है। और यहाँ से देखिए पूरा यहाँ से यहाँ तक जो नेट की डायमेंशन है, यहाँ से अगर मैं खड़ा हूँ और खड़े से बिल्कुल यहाँ से नेट की जो ऊपर अपर मोस्ट लेयर है वो कितना है, 5 फीट है। तो ये काफ़ी ईजी है, तो ये डायमेंशन आपको याद होनी चाहिए तभी आपको पता चलेगा। फिर आते हैं शटलर कॉक, जो हमारी कॉक होती है उसकी डायमेंशन क्या होती है, तो देखो जो ऊपर से अगर मैं देखूं तो ये होता है 65 एम एम की, और अगर इसकी मैं हाइट देखूं तो ये कितनी होती है, देखो 70 एम एम की। तो ये यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए आप कॉनिकल, स्पेशल कॉनिकल शेप होता है। ये नीचे वाला जो सॉफ्ट पार्ट होता है ना, ये पीयू लेदर से बना हुआ होता है, बड़ा सॉफ्ट होता है, तभी तो भाई वो शटल से कॉक जाती है इतने हार्डली, है ना। और नीचे वाला जो बेस होता है देखो ये बड़ा सॉफ्ट वुड का बना हुआ होता है, और जो ये नीचे वाला पार्ट है ये कितने एम एम का होता है, 25 एम एम का। कितने एम एम का मेरे प्यारे बच्चों, 25 एम एम, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, तो बड़ा इजी पार्ट है। और इसके सॉफ्ट पार्ट के जस्ट ऊपर वाला एक हार्ड पार्ट होता है, तो वहाँ पे जो ये, हम्म, ये जो स्ट्रक्चरल है, ठीक है, तो ये हम पे इंसर्ट होती है। यहाँ पे होल्स होते हैं जहाँ पे ये इंसर्ट हो जाता है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं हम जो हमारा रैकेट है उसके डायमेंशन क्या है, तो आपने देखा है ये, ये बिल्कुल हैंडल है, देखो हैंडल दिख रहा होगा आपको, ठीक है। अब यहाँ से ये शाफ्ट है, जो एक, अ, स्टिक होती है ना, आयरन की जो स्टिक होती है, इसको बोलते हैं हम शाफ्ट, ठीक है। वो कितना होता है अप्रॉक्स, कितना होता है वो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये हमारा शाफ्ट होता है, ये ऑलमोस्ट जो हमारा ये पूरा, अ, रैकेट है ये 85 टू 100 ग्राम तक का होता है, ठीक है। और ये जो ऊपर है देखो, इसको बोलते हैं इसका हेड, ठीक है। तो जो इसकी, अ, लेंथ है, हम बोल सकते हैं, अगर मैं यहाँ से देखूँ, ऐसे स्टार्टिंग में इक्विपमेंट में यहाँ पे देखूँ, इसका हेड देखूँ, तो ये ऑलमोस्ट कितना होता है, 9 इंच का होता है, मतलब, अ, 230 मिलीमीटर का। कितना, 230 मिलीमीटर का। और अगर मैं यहाँ से देखूँ, इसको लेटा के देखें, तो ये कितने का होता है, 11 इंच का, विच इज़ 290 मिलीमीटर, ठीक है। और यहाँ पे हमने शटलर कॉक का, अ, डायमेंशन देख लिया था, तो काफ़ी इजी होता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं इसका, यहाँ पे इसको बोलते हैं थ्रोट, ठीक है, गला बोल सकते हैं, जहाँ से ये स्टिक रहता है। और ये जो डंडी है इसको बोलते हैं शाफ्ट, और ये तो सभी को पता है हैंडल है, ठीक है, और ये इसका हेड होता है। तो यहाँ तक हमने इसका डायमेंशन देख लिया। आगे बढ़, सबसे पहले यार होता क्या है, सबसे पहले जब टॉस होता है, देखो कोई भी गेम हो रहा है ना तो पहले टॉस होता है। तो जब टॉस होता है तो भाई हम बोलते हैं कि भाई क्या होने वाला है, तो जो विनर होता है या तो वो एक कोर्ट, या तो वो क्या कर ले, या तो वो पहले सर्व कर ले, या तो वो क्या कर ले कि भाई मैं ये वाला कोर्ट मुझे दे दो, ये वाला एंड का कोर्ट मुझे दे दो, मैं यहाँ से खेल लूँगा, ठीक है भाई। तो दो प्रायोरिटी होती है उस पर, या तो वो टॉस जीत के सर्व कर ले, या तो वो एक, आ, मुझ-, वो या तो वो वाला पार्ट ले ले कि भाई मुझे वहाँ पे जाना है, मतलब वो वाला कोर्ट ले ले, ठीक है भाई। ऐसे सिमिलरली, अ, दूसरे के लिए भी होता है, है ना भाई। अब जिसने कोर्ट चूज किया है, अब जिसने अगर मैंने बोला कि भाई मुझे वाली जगह से, अ, वाली जगह पे रहना है, ठीक है। अब ये कोर्ट का क्या सिस्टम होता है, देखो यार ऐसा होता है ना, कहीं कहीं पे वैसे तो इंडोर गेम होते हैं ये, पर कहीं कहीं पे क्या होता है लाइट लूट रोशनी वोशनी पड़ती है, वैसे तो कोर्ट का कोई इशू नहीं होता, बट फिर भी लोग, अ, कुछ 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 लोग सुपरस्टिशियस होते हैं कि जैसे मेरा क्राउड पीछे है तो मेरे मुझे वहीं पे रहना है, ऐसे करके भी होता है, ठीक है। तो या तो टॉस से या तो आप सर्व करोगे, या तो आप क्या करोगे, आप दू-, या तो कोर्ट चूज करोगे। अगर आपने कोर्ट चूज कर लिया तो ऑब्वियस सी बात है कि ओपोनेंट प्लेयर को सर्व करनी पड़ेगी, या तो आपने सर्व किया है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो ओपोनेंट प्लेयर है वो अपना कोर्ट चूज कर सकता है, है ना, सिंपल सी बात, यहाँ तो कोई इशू नहीं है। आगे बढ़ते हैं।
फिर स्कोरिंग सिस्टम क्या होता है भाई, सबसे पहले जो पॉइंट्स होता है, ये पॉइंट्स होते क्या हैं, तो सबसे पहले देखो match consist of best of 3 games. तो सबसे पहले बेस्ट ऑफ 3 गेम्स होते हैं, both of men's and women's. Uh, each game shall consist 21 points, ठीक है, 21 पॉइंट का एक गेम होता है, ठीक है। And the game is played in a rally point system. अब जो गेम होता है वो रैली पॉइंट सिस्टम पे चलता है। अब ये रैली पॉइंट सिस्टम क्या होता है, जो पहला ओपोनेंट जो सबसे पहले 21 पॉइंट्स ले ले वही क्या होता है, जीत, जीता हुआ घोषित होता है, ठीक है भाई। जिसने सबसे पहले 21 पॉइंट गेन कर लिए वही क्या होगा, जीता हुआ होगा, ठीक है। अब ये पॉइंट कैसे गेन होते हैं कि भाई मैंने सर्विस कराई, अब दूसरे वाले ने, दूसरे वाले ने भी, दूसरे वाले ने टॉस किया, फिर मैंने मारा, अब दूसरा वाला मार नहीं पाया तो भाई मेरा एक पॉइंट हो गया, मतलब मेरे पे एक पॉइंट, मैं, मैं उससे आगे लीड करूंगा। In case of twenty, in case of 20 all the side which gains 2 point lead first shall win the game. अब देखो अगर ऐसा हो जाता है बेसिकली 21 पॉइंट जिसके पहले होते हैं ना वो जीता घोषित होता है, बट अगर दोनों ही 20 ऑल हो गए, मतलब 20 इसके भी प्राइस, 20 इसके भी पॉइंट हो गए और 20 ए पार्ट के भी हो गए और 20 बी पार्ट के भी हो गए, मतलब 20 ए प्लेयर के और 20 बी प्लेयर के पॉइंट्स हो गए, तो भाई अब अगर कोई जीतना चाहता है ना उसको 2 पॉइंट की लीड लेनी पड़ेगी, तभी वो जीता हुआ घोषित होगा, ठीक है भाई। यहाँ पे ये ऐसा होता है, मतलब 2 पॉइंट की लीड उसको लेनी जरूरी है। If the score becomes twenty one, twenty nine all in the side scoring the thirtieth shall win the game. अब अगर ऐसा हो गया कि कोई कोई गेम ऐसा हो जाता है कि बहुत ही खतरनाक गेम हो जाते हैं कि भाई अगर 21 से भी डिसाइड नहीं हो रहा, अगर 29 ऑल है दोनों के, 29 इसके भी ए प्लेयर के भी और 29 बी प्लेयर के भी, तो सबसे पहले जो थर्टीएथ पॉइंट कर देगा ना वही जीत जाएगा भाई, उसमें कोई वो नहीं है, ठीक है भाई, यहाँ तक क्लियर है। तो बच्चों अब हम करते हैं चेंज ऑफ एंड्स। अब ये क्या होता है भाई, the first shall, uh, change end at the end of the first game. तो मतलब कि मैं कोर्ट चेंज करता हूँ, जैसे कि एक सेट हो गया है कंप्लीट, ठीक है, तो जब एक सेट कंप्लीट होता है ना तो मुझे क्या करना पड़ता है, अपना जो कोर्ट होता है वो चेंज करना पड़ता है। जैसे मेरा ओपोनेंट उधर वाले में है तो अब मुझे उ-, उधर वाले में जाना पड़ेगा और जो मेरा अपोनेंट है वो मेरी जगह पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये होता है चेंज ऑफ एंड्स, ठीक है। फिर सेकंड गेम का जब एंड होता है तब भी मैं एंड को चेंज करता हूँ। और जो थर्ड गेम होता है, ठीक है, जो लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट गेम जो थर्ड वाला गेम होता है ना, उसमें क्या होता है कि ग्यारह पॉइंट, अ, ग्यारह पॉइंट जैसे किसी वाले दूसरे आगे वाले ने 11 पॉइंट खेल लिए, उसके 11 पॉइंट हो गए, तो अब क्या होगा, फिर से वो चेंज होता है, तो लास्ट 11 पॉइंट पे भी चेंज होता है लास्ट वाला, ठीक है, लास्ट वाला जो कोर्ट होता है वो भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। सो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है।
तो ये देखा होगा आपने चेंज ऑफ एंड्स, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है यार सर्विस क्या होती है। भाई सर्विस ही तो इंपॉर्टेंट है। अब सर्विस जैसे मैंने ये, अ, कॉक पकड़ी, शटलर कॉक पकड़े और यहाँ से मैंने रैकेट से मारा, तो इसी को क्या बोलते हैं, सर्विस बोलते हैं, ठीक है भाई। और जो सर्विस होती है वो डायगनली होती है, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि सर्विस मैंने सीधे सीधे फेंक दी, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता। तो अगर मैं सिंगल में हूँ तो मैं डायगनली फेंकूंगा सर्विस, तो वो मैं आगे बताता हूँ। देखो यहाँ पे, तो जैसे अगर मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, देख सकते हैं आप, अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मुझे सर्विस जो करानी होगी ना वो यहाँ पे करानी होगी डायगनली, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो सर्विस मुझे यहाँ पे डायगनली करानी होगी। ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और मैं यहीं पे दे रहा हूँ, वो गलत हो जाएगा भाई। सर्विस कैसे होगी, अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मुझे सर्विस करानी पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है। ऐसे नहीं होता कोई भी, तो आराम से। अब जैसे ये है सर्वर शुड, uh, रिसीव, अगर राइट सर्विस कोड, तो अगर राइट सर्विस कोड है तो भाई जीरो टू फोर ऐसे इवन नंबर्स पे स्कोर होगा, और लेफ्ट पे खड़ा है तो इस पे स्कोर होगा, ऑड पे इवन में ऑड में स्कोर होगा। और यहाँ पे देखो जब भी मैं सर्विस कराता हूँ ना तो सर्विस कराने वाले का और रिसीवर का दोनों के पैर क्या है ज़मीन में रहने चाहिए, मतलब उसी जगह पे रहने चाहिए वो। ऐसे नहीं है कि मैंने पहले सर्विस कराई वो पहले ही भाग रहा है, ऐसे नहीं हो सकता। कि जब मैं सर्विस कराऊँ तो देखा होगा आपने ऐसे रह के बड़े प्यार से ऐसे करके खड़े रहते हैं, दोनों पैर टच करके और ऐसे करके मारते हैं। और फिर जब मैं वो मारता हूँ, जैसे जो सर्विस करा रहा है और जो रिसीवर है ना भाई, वो भी ऐसे ही रहना चाहिए, वो भी ऐसे ही रहना चाहिए बिल्कुल, ठीक है। ऐसे नहीं कि वो भाग रहा है इधर उधर, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वो भी बिल्कुल ऐसा एग्जैक्टली खड़ा होना चाहिए, ठीक है भाई। तो ये कोड देखा होगा आपने। तो यहाँ पे अगर मैं कोई खिलाड़ी है तो सर्विस कहाँ कराएगा, उसके अपोजिट पे यहाँ पे कराएगा। और अगर कोई खिलाड़ी यहाँ पे है और सर्विस यहाँ से करा रहा है तो वो कहाँ पे कराएगा सर्विस, इस जगह पे सर्विस कराएगा। तो ये आपने देख लिया, बड़ा ईजी है, ठीक है। अब ये होता है सिंगल्स। अब सिंगल्स क्या होता है भाई, जैसे वन ऑन वन मैच हो रहा है, जैसे कि मेरा मैच किसके साथ है, शिखर नारायण मिश्रा के साथ है मान के चलो, तो भाई उसका और मेरा सिंगल सिंगल मैच है, ठीक है। जैसे आपने अभी देखा होगा ओलंपिक्स में पीवी सिंधु का मैच था, है ना, कोई चाइनीज, अ, अ, ओपोनेंट के साथ था, तो सिंगल सिंगल था, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, एक सिंगल सिंगल मैच होता है at the beginning of the game zero zero, and when the server score is even and the server, uh, from the right service court and the server score is odd and the server serve from the left service court and the rally begins. अब यहाँ पे देखो ये क्या है कि सिंपल सी बात है, अगर सिंगल सिंगल हम खेल रहे हैं तो जीरो जीरो होते हैं दोनों के मार्क्स, ठीक है। पहले पॉइंट जो होते हैं जीरो जीरो होते हैं। अब जैसा मैं जीत गया तो हो गया वन जीरो, ठीक है। फिर दोबारा मैं जीत गया तो फिर हो जाएगा टू जीरो। अब दूसरा वाला ओपोनेंट जीत गया तो टू वन। ऐसे ऐसे करके मुझे सबसे पहले जो सबसे पहले ट्वेंटी वन पॉइंट पे पहुंचेगा तो वही हमारा विनर होता है, सिंपल सी बात, ठीक है ना। स्कोरिंग एंड सर्विंग, तो यहाँ पे देखो if the serving win rally and the serve shall score a point and the server shall then, uh, receive again from then alternative service court, ठीक है भाई। तो ऐसे क्या होता है, अगर मैं जीत गया, ठीक है, फिर अगर मैं जीत जाता हूँ तो क्या होता है, फिर ठीक है। अब जैसे मैंने जीता तो मैं, मैं सर्वर हूँ तो मुझे क्या मिल गया, एक पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है ये, फिर क्या है, जो सर्विस जीता है फिर दोबारा से वो क्या करेगा, सर्विस कराएगा, ठीक है, और ऐसे ही करके गेम चलता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, इफ रिसीवर विंस ए रैली, अब जो रिसीवर है, जैसे कि मैं सर्वर हूँ और कोई दूसरा है जो रैली जीती है, अगर, अगर मैंने रैली चल रही है, रैली मतलब, अ, शटल कॉक जा रहा है, उधर आ रहा है, फिर इधर आ रहा है, तो एक रैली चल रही है और वो रैली जीत गया, तो जो रिसीवर है उसको पॉइंट मिल जाएगा। अब उसको पॉइंट मिल गया, अब जब उसको पॉइंट मिल गया तो वो अब सर्वर बन जाएगा, अब वो सर्विस कराएगा, ठीक है भाई। तो ये समझ में आ रहा है कि जो पॉइंट जीतता है वो सर्विस कराता है, फिर स्कोरिंग एंड सर्विंग, ठीक है भाई। अब यहाँ पे देख लेते हैं, अब आता है डबल्स भाई। डबल्स भी बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। डबल्स क्या होता है, मेरे साथ एक सिंगल में तो मैं सिंगल ही खेल रहा हूँ, डबल में क्या होता है, डबल खेलते हैं, ठीक है भाई। जैसे कि मेरा एक पार्टनर हो गया, वो डबल्स में खेलेगा, ठीक है। और डबल्स के बड़े ही इजी रूल होते हैं, ठीक है। दो बंदे खेलते हैं, दो बंदे मेरी टीम में, मतलब एक पेयर मेरी टीम में, एक पेयर उसके पेयर में टीम में। और डबल में ना सबका यूज होता है, तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ डबल, जैसे मान के चलो डबल्स में खेल रहा हूँ तो एक बंदा यहाँ पे खड़ा है, एक बंदा यहाँ पे खड़ा है, आगे पीछे कहीं भी खड़े हो सकते हैं, ठीक है भाई। तो अगर कोई बंदा यहाँ पे खड़ा है तो मैं यहाँ से सर्व करूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे कि मान के चलो, अ, चार बंदे हैं ए बी सी डी, ठीक है भाई। तो ए बी मेरी टीम में है, सी डी दूसरे वाले की टीम में है। तो अगर मैंने ए से सी को सर्व कराई, ठीक है भाई, सुन रहे हो, ए को बी, अब, अब क्या होता है कि वहीं पे रैली चलती है, तो आगे वाला भी उसको रिसीव कर सकता है, पीछे वाला भी रिसीव कर सकता है। और डबल्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई सिंगल में तो ये जो बाहर की लाइन है ना, ये क्या होती है, एक्सटेंडेड लाइन होती है बाहर की, ये बाहर की लाइन होती है। जो हमारा पॉइंट होता है वो अंदर ही स्कोर होता है, इन्हीं के अंदर होता है स्कोर। देखो ये मैं घुमा रहा हूँ, इसको देखते रहो, इसी के अंदर स्कोरर होता है। बट डबल्स में क्या होता है, पूरा कोर्ट कवर होता है। डबल्स में क्या होता है, पूरा कोर्ट कवर होता है। तो यहाँ पे आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो डबल्स होता है उसमें पूरा कोर्ट हम कवर कर सकते हैं, ठीक है जी। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो हमने ये देख लिया था अभी तक सिंगल एंड डबल्स के बारे में। तो यही डबल्स का मैंने अभी आपको बताया कि डबल्स में क्या होता है, चार खिलाड़ी होते हैं और सिंगल सिंगल ही पहले एक खिलाड़ी दूसरे को पास करता है, आ, क्या बोलते हैं, शटलर कॉक, फिर वहाँ से वो मारता है, फिर ऑड ऑड की तरह चलता रहता है, पहले ये मारेगा फिर वो मारेगा, ऐसे करके, ठीक है। ओके, तो ये भी काफ़ी ईजी होता है, तो ये मैंने आपको बता दिया। अब आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट यार, एरर्स क्या होते हैं, है ना, तो वो भी देख लेते हैं। एक service court errors has been made by a player. अब तो जो सर्विस कोर्ट एरर्स होते हैं वो किससे बनते हैं भाई, वो प्लेयर से ही एरर्स होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, ही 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 सर्व और रिसीव आउट ऑफ टर्न, ठीक है भाई। या तो क्या हो गया, तो क्या हो गया, ही सर्व और रिसीव आउट ऑफ टर्न, मतलब क्या आ, कि या तो वो रिसीव करे या तो वो सर्व करे, उसके कोर्ट के बाहर हो जाए तो वो क्या होगा, एरर हो जाएगा, ठीक है। या फिर क्या बोल रहा है कि ही सर्व और receive from a wrong service court, या तो क्या हो जाए कि वो रॉन्ग सर्विस कोर्ट से वो रिसीव कर रहा है, वो भी एक एरर है, ठीक है भाई। मान के चलो कि मैं यहाँ पे हूँ तो उसके अपोजिट साइड में मुझे देना चाहिए, बट मैंने यहाँ पे सीधे दे दिया, तो वो क्या हो जाएगा, मेरा एरर हो जाएगा, सिंपल सी बात। If the service code error is discovered the error shall be corrected and existing score shall stand, ठीक है भाई। अगर मैंने कोई सर्विस कराई और एरर डिस्कवर हो गया वहां पे, तो जो भी पॉइंट है वो दूसरे वाले अपोनेंट को मेरा मिल जाएगा, ठीक है भाई। तो सिंपल सी बात है, तो यहाँ तक तो बड़ा ईजी है। अब आते हैं लेट्स क्या होता है भाई। सबसे पहले क्या होता है लेट्स। अब लेट्स क्या होता है बेसिकली, let is let और play over is awarded when a rally is stop with neither side winning और लूजिंग। अब यहाँ पे क्या होता है यार, ये बड़ा बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे। तो आपने देखा होगा कि बहुत ओलंपिक्स में क्या होता है ना, वो वो ले लेते हैं डीआर, जैसे क्रिकेट में वो डीआरएस लेते हैं ना, वैसे लेट में भी एक तरीके से डीआरएस ही होता है। यहाँ पे क्या होता है, let shall be called by the umpire और by the player. If there is no umpire to halt play it shall be a let. अब यहाँ पे क्या है कि it shall be a left let if the server receive before receiving is ready, the server serve before receiver is ready. कि भाई मैंने सर्विस करा दी, मैंने तुरंत बॉल फेंक, मतलब दूर बॉल कह रहा हूँ सॉरी, मैंने शटल कॉक तुरंत फेंक दी और वो रिसीवर रेडी नहीं है, तो वो क्या कर सकता है, लेट ले सकता है भाई। तो इसमें हमें जो जो सर्वर होगा उसको फॉल लग जाएगा भाई, है ना भाई। During service the receiver and the server are both faulty, ठीक है भाई। अब यहाँ पे क्या है कि भाई अगर मैं सर्विस करा रहा हूँ और दोनों क्या है, दोनों दोनों क्या है, जो रिसीवर भी है और जो सर्वर भी है, वो दोनों क्या है, या तो वो हिल रहे हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट होना चाहिए तो हिल रहे हैं, अगर उसका भी फॉल्ट आ जाता है तो फिर वहां पे भी वो लेट ले सकते हैं हम, ठीक है भाई। आफ्टर रिसीविंग ए रिटर्न, मैंने अगर रिटर्न मारा और शटलर कॉक जो है वो नेट में ही अटक गई, कहीं नेट में ही अटक गई और सस्पेंड हो गई उसके टॉप पे, तो वहां पे भी हम क्या ले सकते हैं, लेट ले सकते हैं, ठीक है भाई। During play the shuttler disintegrates and the base completely separate from the rest of the shuttler. या तो क्या हो सकता है कि अगर हम गेम खेल रहे हैं और जो शटलर कॉक है उसका जो बेस है भाई वो पूरा उससे निकल जाए, बाहर आ जाए, इतना भयंकर स्मैश मारो कि वो बाहर ही आ जाए, तो वहां पे भी हम क्या कर सकते हैं, लेट ले सकते हैं, दोबारा से वो रिन्यू हो सकता है या फिर हम उस पर अवॉर्ड कर सकते हैं अपोनेंट प्लेयर को या कुछ भी एज सच, ठीक है। Okay, in the opinion of umpire the play is disrespected disrespected और a player of a opposing side is distracted by a coach. अब यहाँ पे डिस्ट्रैक्टेड मतलब क्या होगा कि या तो यार जैसे कोई हम गेम खेल रहे हैं, ठीक है, हमारा अच्छी रैली चल रही है और दूसरे अपोजिट प्लेयर को ना वो डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, कौन? Distracted by the coach. Coach उसको ना डिस्ट्रैक्ट करने में लगा हुआ है कि आप पीछे से आवाज़ लगा रहा है या उसको क्या है आ, थोड़ा डिस्ट्रैक्ट करते हैं ना कि भाई इस, इसके बस के नहीं, तो वहाँ पे भी क्या है लेट ले सकते हो कि भाई ये परेशान कर रहा है अपने को और भाई इस पे पेनल्टी उल्टी लगाओ कुछ ऐसा कुछ करके, है ना। ओके, द लाइन जज is incited and the umpire is unable to make decision और एनी अनफोर्सीन और एक्सीडेंट सिचुएशन इज ऑकर्ड। अब यहाँ पे क्या है कि जो लाइन जज होता है, जो लाइन जज होता है and umpire is unable to make decision, जब वो डिसीजन नहीं मेक बना सकते या डिसीजन नहीं ले सकते तो वहाँ पे क्या होता है, लेट लिया जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको देखना है बहुत अच्छे से। ओके ओके, अब आता है इंटरवल्स। अब इंटरवल्स कैसे होते हैं, मतलब हम कैसे कैसे ब्रेक ले सकते हैं। तो देखो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो, जो बैडमिंटन होता है ना उसमें बहुत ही कम, बहुत ही कम इंटरवल होते हैं। देखो जैसे मैच है, अब मैं ओलंपिक्स का मैच आ रखा है, जैसे कि पीवी सिंधु का मैच है, तो वो होगा भाई आठ बजे से दस बजे, वो बोल दे देगा, वो एग्जैक्ट टाइमिंग बताया रहेगा वहाँ पे कि भाई इतने घंटे के अंदर इनका मैच खत्म होना चाहिए भाई, ठीक है ना। ऐसे नहीं है कि पहले ही हवा में कोई बातें होती है। तो यहाँ पे एक चीज़ और देख लो, for the tele, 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 television match the referee may decide before the match that interval as the above law are mandatory और ए फिक्स ड्यूरेशन। तो यहाँ पे क्या होता है ना, जो टेलीविजन मैच होते हैं भाई, ब्रॉडकास्ट होते हैं जो, वो बहुत ही महँगे होते हैं भाई, है ना, करोड़ों लाखों रुपए लगते हैं उस पर। तो भाई वो क्या करते हैं भाई, इतने से इतने टाइम के अंदर अंदर ये हो जाना चाहिए काम, ठीक है भाई। तो इंटरवल भी बहुत कम शॉर्ट मिलता है। तो देखो, not exceeding sixty second during each game when the leading score reach twelve eleven point. जैसे ही कोई भी लीडिंग स्कोरर इलेवन पॉइंट पहुँचता है ना, तो एक मिनट का टाइम मिलता है उसको कि ले भाई सांस ले ले थोड़ा, ठीक है भाई। And not exceeding 120 seconds between the first game and the second game. तो पहला गेम और सेकंड गेम के बीच में 120 सेकंड, मतलब दो मिनट से ज्यादा का टाइम नहीं होना चाहिए भाई। अगर एक मैच हो गया तो दो मिनट का टाइम मिलता है बस, फिर सेकंड मैच स्टार्ट होता है, इतना ज्यादा टाइम नहीं मिलता, ठीक है ना, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यहाँ समझ में आ गया होगा। तो इंटरवल्स का भी आपको समझ में आ गया सीन क्या होता है। फिर आते हैं सस्पेंशन ऑफ प्ले। अब सस्पेंशन ऑफ प्ले क्या होता है भाई, when the, when the situation, when the necessity, uh, By the circum, uh, circumstances not within the control of the player and the umpire may suspend play for such a period as the umpire may consider, uh, uh, consider as necessary. ठीक है भाई, अब देखो सस्पेंशन और प्ले क्या होता है कि भाई कुछ सिचुएशन ऐसी होती है कि जो अंपायर के हाथ में नहीं होती, जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे सस्पेंशन ऑफ प्ले लग सकता है, ठीक है भाई। तो सिंपल है, under the special circumstances the referee may, uh, instruct the umpire to suspend play, ठीक है भाई। अगर कुछ under, uh, under special circumstances the referee may, uh, instruct the referee to suspend play, ठीक है। कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस हो जाते हैं कि भाई, अ, रेफरी को भी लगता है कि नहीं यार आज, आज मतलब प्ले नहीं हो सकता है तो हम इसको सस्पेंड कर देते हैं। जैसे कि यार, अ, कोई ऐसी सिचुएशन हो गई या कुछ, अ, गलत सीन हो गया या फिर कुछ टेररिस्ट एक्टिविटी हो गई तो यार बंद करना हो सकता है स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में, कुछ भी हो सकता है वो, है ना। If a play is suspended और existing, uh, scorer shall stand and play shall be resume from that point. या फिर ऐसा भी हो सकता है कि भाई कोई, अ, जैसे किसी, अ, ओपोनेंट को, अ, इंजरी हो गई, बहुत तगड़ा इंजरी हो गई, तो भी सस्पेंशन हो सकता है। तो ये सब होते हैं, ठीक है। फिर आते हैं डिले ऑफ प्ले। तो डिले कैसे होता है? Under no circumstances, circumstances shall, uh, play be delayed to, to enable the player to recover strength और विंड और रिकवरी एडवांस, ठीक है। Umpire should be, should be, umpire shall be sole जज ऑफ एनी डिले इन प्ले। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे डिले क्या है कि डिले बिल्कुल भी नहीं हो सकता अंडर नो सर्कमस्टेंसेस, कोई भी सर्कमस्टेंसेस ऐसे नहीं है कि जो इसको डिले कर दे प्ले को, ठीक है भाई। तो यहाँ पे क्या होता है, the delay shall be delay to enable a player to recover strength, ठीक है, ठीक है। तो जो डिले होता है इस गेम में वो क्या करता है, आ, डिले, डिले इन ए प्ले, तो वो क्या करता है भाई, टू रिसीव द एडवाइस, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि भाई जैसे कि अपने जैसे कोई, अ, थोड़ा सा डिले करना है, जैसे मोच आ गई तो थोड़ा सा वो एक्सटेंडेड दे देते हैं कि यार ले भाई इतना टाइम है, अगर इस पर रिकवर कर सकता है तो। जैसे कि साइना नेहवाल है, तो जो वो ब्रॉन्ज मेडल जीती थी तो उसमें क्या हुआ था, जो उनकी अपोनेंट थी मेरे ख्याल से चाइना की अपोनेंट थी, और उनके पैर में बहुत ही तगड़ी मोच आई थी। तो पहले थोड़ा देखा गया, थोड़ा डिले किया उसको कि कंटिन्यू कर सकती है, तो उसको थोड़ा सा टाइम दिया गया, और जब वो कंटिन्यू नहीं कर पाई तो फिर, अ, साइना नेहवाल को हमारा, अ, ब्रॉन्ज मेडल मिल गया, थर्ड जो थर्ड, अ, थर्ड मेडलिस्ट होता है ब्रॉन्ज मेडल मिल गया, है ना, थर्ड आ गई फिर वो साइना नेहवाल को, तो उनको बाय में करके उनको जीता, जीता घोषित करेगा, ठीक है। Advice and leaving the court when, Only when the shuttle is not play, ठीक है, only when the shuttler is not, not in play, the law shall the player be permitted to receive coach during a match, ठीक है। No player shall leave the court during the match without the umpire's permission, except during the interval as decided in the law, ठीक है भाई। अब यहाँ पे क्या है कि भाई हम कोई भी कोर्ट नहीं छोड़ सकते, ठीक है, सिंपल बात है। हम कोई भी कोर्ट, जो हम कोर्ट में आ गए ना, तो ऐसा नहीं है कि हवा में बातें चलती है वहाँ। तो अगर मैं आ गया ना कोर्ट में तो मैं ऐसे ही हवा में नहीं जा सकता कि भाई मम-, मम्मी का फ़ोन आ गया जी मुझे जाना है बाहर, ऐसा कुछ नहीं होता। आपको अंपायर की परमिशन लेनी पड़ेगी भाई, और वो भी आपको पता है कि इंटरवल कितने मिनट का मिलता है, एक सेट खत्म होने के बाद सिर्फ दो मिनट का मिलता है, तो कहाँ जाएगा भाई, दो मिनट तो इतना बड़ा तो स्टेडियम होता है, तो भाई ऐसे बाहर नहीं जा सकते हम, ठीक है ना। ए प्लेयर शैल नॉट, तो जो प्लेयर होता है भाई वो डिले नहीं करना चाहिए, ठीक है भाई, या मॉडिफाई नहीं करना चाहिए, ठीक है। मॉडिफाई हम कोई भी कुछ नहीं कर सकते, जैसे कि, आ, जो हमारा रैकेट है उसको हम मॉडिफाई नहीं कर सकते, तो जो बेसिक नॉर्म्स है उसी के साथ करना पड़ेगा हमें। तो शटलर कॉक है उसको भी हम मॉडिफाई नहीं कर सकते, अगर उसको मॉडिफाई करेंगे तो भाई उसकी स्पीड, स्पीड बढ़ सकती है ना, तो वो गलत हो जाएगा दूसरे वाले के लिए, ठीक है। एक ऑफेंसिव मैनर पे आपको बिहेव करना नहीं चाहिए, आना चाहिए वहाँ पे कि आप गाली गलौज कर रहे हो वहाँ पे, लड़ाई कर रहे हो, बिल्कुल नहीं। आप बिल्कुल एक तह-, तहजीब से खेलने आना चाहिए और बिल्कुल तमीज़ से आपको खेलना है वहाँ पे। ऐसे कोई चीज़, अ, अ, गलत चीज़ नहीं करनी, अ, मिसबिहेव नहीं करना, ठीक है, तो आप पे पेनल्टी लग सकती है वहाँ पे। To be guilty of misconduct और otherwise covered by the law of badminton, तो आप वहाँ पे क्या नहीं कर सकते, गलत काम नहीं कर सकते, अ, लड़ाई लुड़ाई नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे कि बहुत टेनिस प्लेयर्स होते हैं, बैडमिंटन की बात नहीं कर रहा हूँ, टेनिस प्लेयर्स होते हैं कि अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाते, तो क्या अपना टेनिस तोड़ देते हैं, बैक रैकेट, आपने देखा होगा बहुत बड़े बड़े स्टार्स हैं जो गुस्सा कंट्रोल नहीं और रैकेट तोड़ देते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि फिर उन पे पेनल्टी लगती है, क्योंकि यार ये चीज़ अच्छी नहीं है। आप एक स्टार हो, ठीक है, आप क्या सीख दोगे हम दूसरे जो नए स्टूडेंट्स आएंगे या नए जो आपके जो जूनियर्स होंगे उनको आप क्या सीख दे रहे हो, तो ये चीज़ पे अपने आप पे कंट्रोल होना ज़रूरी है, ठीक है, ओके। अब आते हैं यार ऑफिशियल्स इन बैडमिंटन। तो बैडमिंटन गेम में कितने ऑफिशियल्स होते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे there are four officials in a game, चार ऑफिशियल्स होते हैं, रेफरी सिक्स, अंपायर वन, सर्विस जज वन और लाइन जज फोर, ठीक है भाई। तो चार होते हैं, एक होता है रेफरी सिक्स, दूसरा होता है अंपायर वन, एक होता है सर्विस जज जो सर्विस को देखता है। सिर्फ सर्विस जज क्या होता है, जो सिर्फ सर्विस को ही देखेगा कि इसकी सर्विस खराब तो नहीं है, तो सीधे वहां पे सीटी मार देगा, भाई गलत है, तेरे पॉइंट कट गए भाई, अब कर ले जो करना है तुझे। फिर होता है एक लाइन जज। तो लाइन जज क्या होता है भाई, जो लाइन में खड़ा रहते हैं किनारे पे, लाइन के किनारे खड़े रहते हैं, वो लाइन में देखते हैं कि वो, वो जो शटल कॉक है वो बाहर तो नहीं गिर गई लाइन के, तो वो उनका काम यही होता है। एक अंपायर होता है जो बीच में बैठा रहता है, उसको बोलते हैं अंपायर वन, ठीक है भाई, वो बीच में बैठा रहता है, वो पूरा गेम देखता है, अच्छा भाई ऐसा ऐसा ऐसा।
और रेफरी सिक्स होता है, कोई भी ऑफिशियल होता है वो वहां पे रेफरी सिक्स करता है, ठीक है भाई। Sometime referee is called as an official, तो जो रेफरी होता है भाई वो ऑफिशियल होता है। And there are six officials, और यहाँ पे कितने ऑफिशियल्स होते हैं, six, there are six officials and the referee is overall change, uh, charge of the tournament. तो रेफरी सिक्स जो होता है वो क्या होता है, चार्ज ऑफ द टूर्नामेंट होता है। And official, uh, discussion is final on all the point of a factor for which that official is responsible. तो सबसे पहले ड्यूटी ऑफ रेफरी, रेफरी की क्या ड्यूटी होती है भाई, to determine, uh, to get how to get the points, to determine how get who, who get the point, sorry how बोल रहा हूँ। सबसे पहले वो डिटरमाइन करता है भाई किसको पॉइंट मिला, तो वो बोलेगा इसको पॉइंट मिला, तो वहां पे उसका नंबर एक हो जाएगा, ऐसी, ठीक है। फिर ऐसी क्या होता है कि भैया जो भी काम चल रहा है वो फेयर होना चाहिए, अनबाइस्ड होना चाहिए, ठीक है भाई। ऐसे नहीं है कि ये मेरे चाची का लड़का है भाई इसको नंबर दे दो भाई, ऐसा काम नहीं होगा भाई। तो वो बिल्कुल एक फेयर वाला काम होता है, ठीक है। Referee is directed in the middle of the court, तो जो रेफरी होता है वो बिल्कुल मिडल पे रहता है, आपको बताया था, अंपायर नहीं सॉरी रेफरी होता है जो मिडल पे रहता है, और वो क्या करता है पूरा गेम देखते रहता है, इधर उधर उधर इधर ऐसे करके पूरा देखता है, ठीक है। तो यही वाला काम होता है रेफरी का, ठीक है जी। अरे बोलो भाई। अच्छा, ड्यूटीज ऑफ अंपायर, अंपायर का क्या ड्यूटी होती है भाई, तो role of the umpire is to keep the score. अब जो रोल अंपायर का जो रोल होता है वो स्कोर को मैनेज करना होता है, स्कोर ये हो गया, ये हो गया। Umpire announce the match score, तो जो अंपायर होता है वो मैच स्कोर को अनाउंस करूंगा कि बोलेगा भाई पीवी सिंधु का 15 है भाई, सानिया नेहवाल का 16, तो ऐसे करके वो बोलता रहेगा, अनाउंसमेंट करता रहेगा। ही और she has a power to overrule the decision make by the service जज और ए लाइन जज। बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर कोई लाइन जज बोल रहा है कि ये बाहर है और अगर अंपायर ने बोला ये अंदर है तो वो ओवर रूल कर सकता है भाई। अंपायर बत-, अंपायर सुपीरियर होता है यहाँ पे, तो अंपायर उसको ओवर जज कर सकता है। अगर अंपायर ने बोला अंदर है तो बेटा अंदर है, तो अगर अंपायर चाचा है तो मान के चलो चाचा के लड़के कितने मजे आएंगे, है ना भाई, चाचा या ताऊ के। तो अंपायर पे ये पूरी, अ, रिस्ट-, पावर होती है कि जो लाइन सर्विस जज होता है उसको वो ओवरकम कर रहे हैं और लाइन जज को, ठीक है, ठीक है जी। Umpire has also record any incident of misconducting and report them to the referee. जो अंपायर होता है वो अगर कोई भी मिसकंडक्ट देखा है, कुछ भी गलत गलत चीज देखी है, तो वो सीधे रेफरी को बोलता है भाई ये, ये चा-, काम चल रहा है यहाँ पे। जैसे कोई, अ, जैसे मैं हूँ खिलाड़ी टेनिस और मेरा जो कोच है मान के चलो बहुत ही ऑफेंसिव है, गाली वाली दे रहा है, तो वो सीधे सीधे जो रेफरी है उसने वो सीधे पिक्स पे जाएगा भाई, अंपायर जो है वो रेफरी पे जाएगा, बोलेगा भाई इसका, इसके लक्षण ठीक नहीं लग रहे, इसको बाहर करो भाई, तो वो हमारे कोच पे भी बैन लगा सकता है, ठीक है भाई। तो सिंपल सी बात है। तो और अंपायर क्या होता है कि बैडमिंटन का जो गेम है वो स्मूथली रन हो, अच्छा फेयर प्ले में रन हो, कोई गलत गुलत भावनाओं से वहाँ काम ना हो।
और अगर प्लेयर चाहता है कि भाई ये जो शटल कॉक है खराब हो गई, मेरी शटल कॉक खराब हो गई, तो वो अंपायर पे जाता है। तो अंपायर क्या करता है, उसको अप्रूवल देता है कि ले भाई, हाँ यार, देखता है कि हाँ यार ये खराब हो गई, चल भाई दूसरी ले ले, कोई दिक्कत नहीं, पैसे की कमी नहीं है अपने में, दूसरी ले ले। तो ये होता है अंपायर का काम, ठीक है भाई। फिर आता है सीधे से सर्विस जज। अब सर्विस जज क्या होता है, सर्विस जज देखता है भाई कि फॉल तो नहीं है, ठीक है, सर्विस ठीक है, खराब तो नहीं है, क्या रिसीवर रेडी था, या जो सर्वर कराने वाला है वो रेडी था, वो ढंग से करा रहा है, जो डिलीवरी हुई उसमें ज़्यादा लेट तो नहीं हो गई, या फिर कोई ख़राब चीज़ तो नहीं है कि भाई ख़राब तो नहीं हो रहा, या अगर मैं डबल की बात करूँ तो डबल का जो पार्टनर है वो रेडी तो नहीं है, वो इधर उधर तो नहीं देख रहा। तो ये सारी चीज़ जो होती है सर्विस जज की होती है, ठीक है। फिर आती है लाइन जज। लाइन जज का एक ही काम है भाई, लाइन बाउंड्रीज पे देखता है कि बाउंड्री के अंदर गिरी है शटल या बाहर गिरी है। तो ये चीज़ बड़ी ईजी है, ये आपको पता होनी चाहिए, बड़ा ईजी है। अब आती है भाई टर्मिनोलॉजीज में या फंडामेंटल स्किल्स में बोल सकता हूँ भाई, ग्रिप क्या होती है, फोर हैंड ग्रिप क्या होती है। मैंने सीधे सीधे फोर हैंड में क्या करा हुआ, ग्रिप करा हुआ। तो फोर हैंड ग्रिप क्या होती है मेरी, ऐसे वाली ग्रिप, जो जैसे मान के चलो ये मेरा शाफ्ट है, ठीक है, तो शाफ्ट को मैंने ऐसे पकड़ा हुआ आगे से, तो इसको बोलते हैं फोर हैंड ग्रिप, ठीक है भाई, ऐसे पकड़ा हुआ। अब बैक हैंड ग्रिप क्या होती है, बैक हैंड होती है ऐसे, मैंने यहाँ पे फोर हैंड क्या होती है ऐसे होती है, और बैक हैंड क्या होती है ऐसे ऊपर से पीछे से पकड़ा हुआ है मैंने। और अब back hand grip, the turn of the top racket frame over the right and pull thumb along the parallel. तो ये, ये होता है बैक हैंड। बैक हैंड देखा होगा आपने, ऐसे उल्टे में होता है, और ये होता है फोर हैंड, फोर हैंड होता है ऐसे में, ठीक है भाई, सिंपल है। तो बड़ा इजी टेक्निक होती है, आपको धीरे धीरे करके आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ आते हैं लॉन्ग सर्व। अब हाई सर्व क्या होता है, लॉन्ग सर्व क्या होती है। अब लॉन्ग सर्व होती है भाई, मैंने ऐसे शटलर कॉक पकड़ी हुई और मैंने ऐसे मारा, ऊपर जाके गई वो, तो होते लॉन्ग सर्व, बहुत ऊपर तक गई और तब। और शॉर्ट सर्व आपने देखी होगी फट मारते हैं हल्का सा, और वो बिल्कुल अब मतलब जो नेट है उसी के सम जस्ट आगे गिर जाती है, उसको बोलते हैं शॉर्ट सर्व, ठीक है भाई, just close to the net, simple सी बात। शॉर्ट सर्व जो होती है जो नेट के बड़े पास होती है, और लॉन्ग सर्व क्या होती है जो बहुत ही पीछे तक जाती है, मतलब लास्ट बाउंड्री तक भी जा सकती है, उसको बोलते हैं लॉन्ग सर्व, ठीक है। तो ये स्ट्रेटेजीज होती है। फिर आती है फ्लिक सर्व। फ्लिक सर्व क्या होती है, flick serve is also played upward but much more shallow than the high serve. अब यहाँ पे क्या है, ठीक है, अब फ्लिक सर्व क्या होती है, फ्लिक क्या होती है, हल्का सा फ्लिक करा मैंने, मतलब लंबा नहीं दिया मैंने, मतलब काफी लॉन्ग सर्व नहीं दिया, एक फ्लिक करा बस हल्का सा, ताकि अपोनेंट को भाई इतना टाइम ना मिल पाए कि वो स्मैश मार दे उस पर। अब लॉन्ग में क्या होता है, अगर मैं लॉन्ग सर्व देता हूँ ना तो अपोनेंट को पूरा टाइम मिल जाता है आराम से स्मैश मारने का। तो यहाँ पे क्या होता है, जो फ्लिक होती है वो इतना टाइम नहीं मिलता उसको कि वो मार दे, वो फटाफट से, मतलब फ्लिक क्या होता है तुरंत तुरंत वाला काम, ठीक है ना। तो ये जो फ्लिक सर्व होती है ये काफी यूज होती है डबल्स में, डबल्स में बहुत यूज होती है फ्लिक सर्व, तो देखा होगा आप फट से तुरंत छोड़ देते हैं। फिर आती है सर्व, ड्राइव सर्व। तो ड्राइव इस क्या होती है, drive is a play flat और fast towards the back of the receiver service court. अब जो ड्राइव सर्व होती है वो बड़ी फ्लैट होती है और थोड़ी फास्टली जाती है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, आप गूगल करोगे तो काफ़ी अच्छे से आपको पता चल जाएगा। तो एक बार ऐसे पढ़ के और वहाँ पे गूगल में अगर आप देखोगे तो आपको थोड़ा अच्छे से पता चल जाएगा। तो overhand, overhead forehand stroke. अब ओवरहेड फोर हैंड स्ट्रोक क्या होता है, ऐसे ओवरहेड मतलब सर के ऊपर से अगर मैं मारता हूं तो उसको बोलते हैं ओवरहेड, ठीक है, ठीक है भाई। ओवरहेड, ओवरहेड बैकहैंड, तो ओवरहेड बैकहैंड मतलब ऐसे ऊपर से अगर मैं बैकहैंड मारूं, ऐसे ओवरहेड बैकहैंड मारूं तो ये क्या होता है, ओवरहेड बैकहैंड। फिर आता है अंडर आर्म, अंडर आर्म मतलब नीचे से ऐसे होता है ना, नीचे से ऐसे नीचे करके, तो नीचे से ऐसे ऐसे करके नीचे से अगर मैं फोर हैंड स्ट्रोक कर रहा हूँ तो ये होता है अंडर आर्म, मतलब अपने सर के नीचे से ऐसे करके। और अंडर आर्म बैकहैंड मतलब अगर उल्टे से मैं ऐसे करूँ, ठीक है भाई। तो सिंपल सी चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं, आपको देखना पड़ेगा, काफ़ी ईजी होता है, ठीक है। अब आता है कैसे कैसे शॉट्स होते हैं। सबसे पहले तो दो, दो तरीके के शॉट्स होते हैं भाई, एक होता है ऑफेंसिव, एक होता है डिफेंसिव, ठीक है भाई। ऑफेंसिव क्या होता है देख लेते हैं बहुत अच्छे से। तो सबसे पहले होता है clearing. In the stroke shuttlecock is connected around the middle of the racket, middle of the racket head and the aiming of clearing is to cause the shuttler to go up high in the air and land at the opponent back court. This is used when the player need to buy some more time for himself to return to the base before the next return. ठीक है, and it's also strategic to use uh, when the opponent near the four. ठीक है, तो यह क्या है, तो क्लियरिंग क्या होता है भाई, सिंपल सी बात है कि जैसे कोई आ रहा है तो मैं उसको क्लियरिंग क्या होता है, थोड़ा सा दूर जो नेट के ना अपोनेंट के जो कोर्ट है उससे थोड़ा सा दूर फेंकूं ताकि मुझे भी टाइम मिल जाए थोड़ा अपने आप को रीगेन करने का और मैं बीच में आने का। क्योंकि जब भी कोई शॉट मारता है ना वो बीच में आने की कोशिश करता है, क्योंकि बीच क्या होती है, सेफ साइड होती है, तो या अगर वो लेफ्ट में मारे या राइट में मारे तो मेरे को टाइम मिल जाता है, ठीक है। दूसरा क्या कि अगर अपोनेंट ज़्यादा ही पास है नेट के, तो अगर मैंने क्लियरिंग शॉट मारी, ठीक है, क्लियरिंग शॉट थोड़ी दूर जाती है तो उसको टाइम लग जाता है पीछे जाने में, तो उसको दिक्कत हो सकती है, वहां पे मुझे पॉइंट मिल सकता है। फिर आता है लॉबिंग। लॉब बड़ा ईजी होता है, जैसे आपने देखा होगा क्रिकेट में भी हम लॉब मारते हैं, है ना। तो लॉब क्या होता है, एक तरीके से बिल्कुल मक्खन के तरह दे दो, जैसे hitting the ball back of the court. तो ये लॉब क्या होता है कि जैसे किसी ने वो कोई आगे आ रखा है, उसने शटलर कॉक मारी, मैंने हल्की सी लॉब दे दी, मतलब वो पीछे से उठ के पीछे चले गई, तो वो भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है। लॉबिंग बड़ी ईजी होती है, ठीक है ना, ओके। फिर आता है भाई ड्रॉप शॉट क्या होता है। अब ड्रॉप शॉट यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से पता चल रहा है कि ड्रॉप शॉट क्या होता है। तो देखो अगर मैं यहाँ पे बंदा है और यहाँ पे इसने शॉट मारी, तो ये ड्रॉप शॉट क्या होती है, जैसे एकदम से अचानक से एकदम से क्या हो जाती है, नीचे आ जाती है, फास्ट ड्रॉप होती है एकदम से, तो उसको बोलते हैं ड्रॉप शॉट। अगर मैंने शॉट मारी तुरंत नीचे आ जाती है तो जो अपोनेंट होता है ना भाई उसको दिक्कत होती है, ड्रॉप शॉट ना मार दे कहीं है। अगर ड्रॉप शॉट मार देगा तो भाई तुरंत नीचे हो गया और उसको भाई जाने में बहुत दिक्कत होगी, उसको उठाने में बहुत दिक्कत होगी। तो देखो ड्रॉप शॉट यहाँ पे गिर रहा है, ये तो फास्ट ड्रॉप है, देखो ये यहाँ से यहाँ गिर रहा है, पर जो ड्रॉप शॉट है वो यहीं से मारा और यहाँ पे गिरा बहुत तेजी से। तो ड्रॉप शॉट भी काफ़ी फेमस होता है भाई और काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स इसको यूज़ करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट स्मैश, स्मैश तो यार it is one of the most powerful stroke use in the badminton. तो देखा होगा आपने लोग क्या उछल के खींच के मारते हैं भाई, उसमें कोई मतलब इतना एग्रेसिव होता है वो कि कभी कभी तो तीन सौ, तीन सौ माइल्स पर आवर की स्पीड से मार देते हैं, इतना खतरनाक। तो काफ़ी खतरनाक शॉट होता है ये स्मैश। तो यहाँ देखो फ्लैट स्मैश यहाँ पे आ रहा है और स्टीव स्टीप स्मैश यहाँ पे आ रहा है। तो स्मैश बड़ा खतरनाक वो है और बहुत लोग क्या है फोर हैंड से पूरा बैक हैंड साइड के सामने से लेकर पीछे से और खींच के मार देते हैं, तो काफ़ी अच्छा शॉट होता है। एक और ड्रॉप शॉट आपने देखा और एक स्मैश, ठीक है भाई। तो अब देखते हैं national and international covering governing bodies of badminton. तो यहाँ पे हमारे इंडिया में आपने देखा है badminton association of India, so B C B A C B A I and governing badminton of India based in the Lucknow, B A I is an association under the section society act. It was formed in 1934। 1934 में ये फॉर्म्ड हुआ था, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आते हैं, ठीक है। And has been holding the national, national level tournament in Indian since 1936, ठीक है भाई। And B A I has thirty thirty three state association and four other organisation as the member that conduct badminton tournament in the country. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारे इंडिया का क्या है बी ए आई लोगो, ये आप देख सकते हैं B A I Indian badminton association of India, ठीक है। फिर ऐसी क्या है badminton world federation B W F, तो यहाँ पे देख सकते हैं बी डब्ल्यू एफ का ये आपको लोगो दिख रहा होगा। And it is a governing body of a sport of badminton recognized by the International Olympic Committee IOC with uh, Badminton World Federation uh, to serve the regulate, promote, develop and popularize the sport of badminton across the globe and the global uh, and global uh, and organize, organize and run the highest level of international events, ठीक है भाई। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि ये बी डब्ल्यू एफ का क्या है लोगो है, बहुत अच्छा सा, क्या बात है भाई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेशनल इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स क्या है। तो इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप क्या है हमारी इंडिया की है, जो कि योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन देखा होगा आपने अभी, जैसे आईपीएल चलते हैं ना ऐसे ही इंडिया में भी चलते हैं बैडमिंटन ओपन चैंपियंस चलते हैं, योनेक्स सनराइज इंडियन ओपन, ठीक है ना। तो नेशनल इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स है, तो इंडियन ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये भी हमने अभी देख लिया था, ओके, ये सब हम कर चुके हैं, ओके।
ओके, चलो ठीक है, अब आते हैं भाई सीनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप। तो senior Indian national badminton championship is a tournament organized to the crown and the best badminton player in India since 1934 until, uh, until into the 1960 the several championship, uh, and were hold in the national. Various, uh, players were invited to, uh, invited, uh, to play the championship and that's why the, uh, Dane Kolp is in the winter, uh, winters list, ठीक है। तो ने-, सीनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप, ठीक है, याद रखिएगा। फिर आते हैं W, uh, B W F world championship जो होती है, तो वो देखिए वर्ल्ड चैंपियनशिप क्या होता है, Thomas and Uber cup trophies, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से अपनी बुक से देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी रैंकिंग्स पे भी बहुत डिपेंड करता है ये, ठीक है। ये मैंने आपको बताया थॉम, अ, थॉमस कप, ठीक है। The world men's team championship is in the international badminton competition among team, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और मेरे प्यारे बच्चों, अब ये हमारा जो चैप्टर है बैडमिंटन, ये हमने कवर कर लिया है। तो इसकी जो पीडीएफ है वो हमारे official application GENIUSCLASSES anirudh से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Till then bye bye, love you.